तितली का जन्म परिवर्तन की एक उल्लेखनिय यात्रा है। इसकी शुरुवात एक पत्ती के नीचे एक वयस्क तितली द्वारा रखे गए छोटे अंडाकार आकार के अंडे से होती है। कई दिनों के दौरान अंडे फूटते हैं और एक कैटर्पिलर प्रकट होता है। कैटर्पिलर जिसे लार्वा के रूप में भी जाना जाता है, पेटू होता है और अपना समय खाने और बढ़ने में व्यतीत करता है। तो इसके नीचे एक नई बड़ी त्वचा प्रकट होती है। भोजन और गलन की अवधी के बाद कैटर्पिलर एक आकरशक परिवर्तन से गुजरता है, जिसे प्यूपेशन कहा जाता है। यह अपने आपको एक पत्ती या शाखा से जोड लेता है, और अपने चारों ओर एक सुरक्षात्मक आवरन बनाता है, जिसे क्रिसलिस या प्यूपा के रूप में जाना जाता है। क्रिसलिस के अंदर कैटर्पिलर का शरीर पूर्ण परिवर्तन से गुजरता है। यह अपने पुराने उतकों को गला कर उन्हें तितली के शरीर में पुनरगठित कर देता है। समय की अवधी के बाद, जो तापमान और प्रजातियों जैसे कारकों के आधार पर भिन्न हो सकता है, परिवर्तन पूरा हो जाता है। क्रिसलिस पारदर्शी हो जाता है और अंदर वयस्क तितली को उभरने की तैयारी करते हुए देखा जा सकता है। अंत में वयस्क तितली क्रिसलिस से मुक्त हो जाती है और अपने मुड़े हुए पंखों को खोल देती है। यह अपने शरीर से तरल पदार्थ को पंकों में पंप करता है, जिससे वे फैलते हैं और सख्त हो जाते हैं। एक बार जब इसके पंक पूरी तरह से विकसित हो जाते हैं, तो तितली उडान भरने के लिए तयार हो जाती है। यह आमतोर पर अपनी पहली उडान शुरू करने से पहले आराम करने और धूप में अपने पंक सुखाने में कुछ समय बिताता है। नई उभरी तितली में अक्सर जीवन्त रंग और पैटर्न होते हैं, जो साथियों को आकरशित करने से लेकर छलावरण प्रदान करने तक विभिन उद्देश्यों की पूर्ती करते हैं। और इसलिए तितली का जन्म केवल एक शारिरिक परिवर्तन नहीं है, बलकि परिवर्तन, विकास और सुन्दर्ता का भी प्रतीक है, जो सबसे विनम्र शुरुवात से भी उभर सकता है।